टेस्ला के सभी आविष्कारों में एक आविष्कार था जिसे डेथ बीम के नाम से जाना जाता था। इसे अग्नि उच्च आवृत्ति तरंगे कहा जाता है जो चल रहे द्वितीय विश्व युद्ध के उस समय उपयोगी होगी। लेकिन जब आइंस्टीन के परमाणु बम और टेस्ला के डेथ बीम के बीच चयन करने का विकल्प दिया गया तो सोवियत संघ ने द्वितीय विश्व युद्ध में उपयोग करने के लिए आइंस्टीन के आविष्कार का चयन किया। टेस्ला की मृत्यु के बाद डेथ बीम का प्रोजेक्ट भी हमारे आधुनिक दुनिया में इसके उपयोग के रहस्य को पीछे छोड़ते हुए समाप्त हो गया और क्या हो सकता था यदि डेथ बीम को संघ द्वारा चुना जाता, कौन जानता है। यह भी एक बार सच माना जाता था कि टेस्ला को एक एलियन लाइफ ने सलाह दी थी। अठारह सौ नवासी में अपनी प्रयोगशाला में काम करते हुए टेस्ला को यादृच्छिक संख्याओं के एक स्पंदनात्मक संकेतों की एक श्रृंखला प्राप्त हुई, जो उनके एक रेडियो टावर द्वारा उत्सर्जित तरंगों के साथ हस्तक्षेप करती थी। टेस्ला को ऐसे अलौकिक संकेत मिलते रहे और उनका मानना था कि एक विदेशी जीवन उनसे संपर्क कर रहा था। इसलिए वो एक ऐसे प्रोजेक्ट में लगे जो इंटरस्टेलर स्पेस में उच्च आवृत्ति तरंगों को विस्फोट करने में सक्षम हो सकता है। यह उनके जन्मदिन पर घोषित किया गया था। टेस्ला ने खुद दावा किया था कि उसका ईटी दुनिया से जुड़ाव है और उसका दिमाग रिसीवर था। कौन जानता है, टेस्ला खुद एक एलियन हो सकता है या यहाँ तक कि योडा का पड़ोसी भी हो सकता है। 7 जनवरी 1943 को टेस्ला की मौत का कारण भी एक और रहस्य था। उनमें से कुछ का कहना है कि उनकी मृत्यु कोरोनरी थ्रोम्बोसिस से हुई थी, जबकि कुछ अफवाहें कहती हैं कि उनकी हत्या हिटलर के एजेंटों में से एक ने की थी। टेस्ला के आविष्कार नाजियों के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा थे और यह हत्या के बयान का समर्थन करता है। उनकी मौत कैसे हुई ये अभी भी रहस्य बना हुआ है।